नमस्कार, मैं priyanka, आप देख रहे हैं 4 PM। उत्तर प्रदेश का चुनाव पूरी तरीके से पलटता हुआ नजर आ रहा है। दावा तो किया गया था कि 80 में से 80 सीटें आएंगी, लेकिन हालत ऐसी हो चुकी है कि 40 सीटें भी जीत जाएं तो बड़ी बात होगी। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में सबसे हाई प्रोफाइल सीट वाराणसी पे भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की हालत इतनी खराब हुई, इतनी खराब हुई कि महज डेढ़ लाख के अंतर से अजय राय को हरा पाए हैं। दावा तो किया गया था कि 10 लाख का अंतर होगा, लेकिन आप देख सकते हैं कि वाराणसी की पब्लिक ने किस तरीके से सबक सिखाया है। वाराणसी में ये हाल है तो पूरे उत्तर प्रदेश में क्या हाल हो रहा होगा एनडीए का, आप अंदाजा लगा सकते हैं। भारतीय जनता पार्टी ने दावे तो खूब किए, लेकिन आज सारे के सारे दावे फेल होते हुए नजर आ रहे हैं। पहले भी मैं आपको बता दूं कि हमने आपको रिपोर्ट सिखाई है, ग्राउंड रिपोर्ट सिखाई है कि किस तरीके से वाराणसी की पब्लिक मोदी से नाराज है और कितनी नाराज है ये अपने आप में नतीजों में साफ होता हुआ नजर आ रहा है। तो फिलहाल इस पर चर्चा करते हैं। चर्चा करने के लिए हमारे साथ हैं अब्दुल करीम। उत्तर प्रदेश की खबर है और उत्तर प्रदेश की खबर पर इनसे बेहतर कोई राय दे ही नहीं सकता। तो अब्दुल, क्या लगता है वाराणसी को लेकर दावे तो बड़े-बड़े कर दिए गए कि 10 लाख का अंतर होगा, लेकिन ये अंतर डेढ़ लाख पर आकर अटक गया है। लेकिन अगर बात की जाए रायबरेली की, तो रायबरेली में तो राहुल गांधी 3,70,000 के वोटों से जीते हैं, क्या कहेंगे?
जी, सबसे पहले आपने बात की वाराणसी की, तो हम लोग उसी पर बात कर लेते हैं।
जी। हाँ, हाँ।
देखिए, वाराणसी से डेढ़ लाख से मोदी जी की जीत, ये कोई जीत नहीं होती है अगर देखा जाए तो।
हम्म। जी।
आपने 2014 का चुनाव लड़ा, आपके सामने थे अरविंद केजरीवाल, आपकी उस वक्त जीत हुई थी साढ़े तीन लाख के आसपास से।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
2019 में आपके सामने यही अजय राय थे जो इस बार डेढ़ लाख से आपको समझिए आपको जो जीत मिली है, चार लाख बहत्तर हज़ार से नरेंद्र मोदी को पिछले चुनाव में जीत मिली थी।
हम्म, हम्म। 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 हाँ, इस बार अंतर घट गया।
लेकिन इस बार मात्र एक लाख बावन हज़ार वोटों से सिर्फ मोदी जी जीते हैं।
हम्म।
और बीजेपी लगातार ये दावा कर रही थी, ये कह रही थी कि इस बार वाराणसी में 10 लाख से ज़्यादा के वोटों से वो जीत हासिल करेगी।
और इस जीत को अब्दुल, मैं आपको ये भी कहना चाहूंगी और दर्शकों को भी बताना चाहूंगी कि इस जीत को सुनिश्चित करने के लिए नामांकन खारिज किए गए और एक साथ सैकड़ों लोगों के नामांकन खारिज कर दिए गए। आलम तो ये रहा कि लोगों को नामांकन दाखिल करने के लिए पर्चा तक नहीं मिला। उस वाराणसी का हाल ये हो चुका है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2 लाख का अंतर तक नहीं बना पाए।
देखिए, जो नामांकन खारिज की बात आपने की, हम लोगों ने इस पर भी कई बार बात किया है।
हम्म।
विपक्ष लगातार ये बात बोल रहा था कि बीजेपी की, एनडीए की पूरी प्लानिंग थी कि नरेंद्र मोदी को बड़े मार्जिन से जिताना है, लेकिन वो प्लानिंग तो फेल हो गई।
हम्म। हम्म।
इस वजह से कई नामांकन, 33 नामांकन खारिज हो जाना अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है।
बड़ी बात। और सैकड़ों दाखिल नहीं हो पाए।
यानी लोकतंत्र की साफ तौर पर अगर हम यूं कहें कि हत्या की जा रही है तो कोई गलत नहीं होगा।
हाँ।
आपने किसी को चुनाव लड़ने का अधिकार नहीं दिया, आप उनसे चुनाव लड़ने का अधिकार समझ लीजिए छीन रहे हैं आप कि भाई कोई लोकतंत्र में किसी को भी अधिकार है वो चुनाव लड़ सकता है, लेकिन आपने क्या किया कि प्रशासन आपके दबाव में आ गया और 33 लोगों का नामांकन आपने खारिज करा दिया गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये प्लानिंग थी कि बड़े मार्जिन से जिताना, लेकिन इस बार की जो जनता है बहुत ही समझदारी से उसने वोट किया। उसने नरेंद्र मोदी का चेहरा नहीं देखा, उसने योगी का चेहरा नहीं देखा, उसने मोदी की गारंटी को भी फेल कर दिया। मैंने पहले भी आपसे कहा कि जनता की लड़ाई थी, उसने लड़ा है। महंगाई, बेरोजगारी, किसानों के तमाम बड़े मुद्दे थे जिनको लेकर जनता ने वोट किया। इस वजह से नरेंद्र मोदी को मात्र एक लाख बावन हजार से वहां पर जीत मिली है, तो कोई बड़ी जीत इसको हम नहीं कहेंगे।
और शुरुआती रुझानों की अगर बात की जाए अब्दुल, तो शुरुआती रुझानों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पीछे हो गए अजय राय से। अगर पीछे हो गए तो ये भी अपने आप में बहुत बड़ी बात है, क्योंकि दावे तो आपने बड़े-बड़े किए हैं कि माँ गंगा ने बुलाया है ना, मुझे, मैं आया हूँ, माँ गंगा ने मुझे बुलाया है, वाराणसी में विकास होगा। फिलहाल विकास के नाम पर आप जानते हैं कि गंगा के नाम पर करोड़ों रुपए खर्च कर दिए गए, लेकिन गंग-, माँ गंगा इतनी गंदी हो चुकी है, इतनी गंदी हो चुकी है कि लोग उसमें करीब तक जाने से कतराने लगे हैं। अब ये हाल हो चुका है। अगर देखा जाए वाराणसी में जब ग्राउंड रिपोर्ट्स की तो भारी एंटी इनकम्बेंसी है, पब्लिक नाराज है, बेरोजगारी से नाराज है, और जिस तरीके से बीएचयू से कार्ड निकलकर सामने आया जिसमें बीजेपी के ही नेता शामिल हो गए थे और एक लड़की के साथ आप बात करते हैं महिला सशक्तिकरण की, इस तरीके की खबरें निकलकर सामने आई।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
अब ये वाराणसी के नतीजों में साफ दिखाई दे रहा है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दावे वादे सारे के सारे फेल होते हुए नजर आ रहे हैं वाराणसी में, तो पूरे उत्तर प्रदेश में क्या ही रहा होगा। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए अब्दुल, तो रायबरेली में तो 3 लाख से ज्यादा का अंतर, वहां पे ना किसी का नामांकन खारिज हुआ, ना वहां पर किसी को नामांकन दाखिल करने से रोका गया। 3,70,000 का अंतर राहुल गांधी ने कायम किया है।
रायबरेली की आपने बात किया तो रायबरेली के बारे में ये कहा जा रहा था कि बीजेपी कह रही थी कि वायनाड की जनता जो है वो नकार रही है, इस वजह से वायनाड छोड़कर रायबरेली गए हैं।
हम्म। हम्म।
2019 का चुनाव जब लड़ा वायनाड से, तो स्मृति ईरानी ने उस वक्त कहा था कि जो है अमेठी की जनता इस बार नकार रही, इसलिए वो वायनाड से उन्होंने ऑप्शन रखा कि चलो ठीक है वायनाड से हम लड़ते हैं।
हम्म। हम्म।
तो तमाम तरह की बातें उस वक्त की गई थी।
हम्म। हम्म।
रायबरेली की आपने बात की तो एक बड़ा मार्जिन है जहां पर राहुल गांधी ने समझिए जीत दर्ज की है और बस ऑफिशियली उसका ऐलान होना बाकी है, लेकिन जीत लगभग उनकी तय है।
जी। जी। हम्म।
आप बात कर रही थी वाराणसी की, वाराणसी क्योटो बनाने की बात की थी, विकास की आपने बात किया।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
आप बरसात में जाइए वहाँ पर वाराणसी में, देखिए वहाँ का हाल क्या होता है।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
बीस हजार करोड़ का घोटाला किस तरह से वहाँ पर किया गया है, वो भी कांग्रेस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था, उसमें किस तरह से तमाम आरोप लगे थे।
हम्म, हम्म।
तो विकास के नाम पर भ्रष्टाचार वहाँ पर जमकर हुआ है।
हम्म।
चाहे आप ले लीजिए जो आपने बात किया तमाम घाटों की, उसकी सफ़ाई की बात किया।
घाटों की हालत खराब है, विकास हुआ नहीं, गंगा की हालत खराब है, जिसके नाम पर आपने वोट मांगा और फिर उसके बाद आप कहते हैं कि मंगलसूत्र छीन लिया जाएगा, मुस्लिमों को दे दिया जाएगा, इस तरीके की बातें करते हैं, पाकिस्तानी घुसपैठिया, ज्यादा बच्चा पैदा करने वाला, इस तरीके की बातें करना चुनाव में साफ पता चल रहा था कि उत्तर प्रदेश का चुनाव भारतीय जनता पार्टी के हाथों से निकल गया है, वरना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस तरह के बयान आना अपने आप में बहुत बड़ी बात है।
हाँ।
अब्दुल, तमाम सवाल, आप देश के प्रधानमंत्री हैं, कम से कम उस पद की तो गरिमा रखिए।
तमाम सवाल खड़े होते हैं जब ये बयान,
बौखलाहट थी एक तरीके से देखा जाए।
बिल्कुल धमकी भरे लहजे में बात करना, विपक्ष को धमकी देना कि अभी आपने मेरा चेहरा देखा नहीं है, ये वो फला धमाका, तो इस तरह के जो बयानात थे नरेंद्र मोदी के, बीजेपी के, तो इससे लग रहा था कि इस बार का चुनाव उनके लिए आसान नहीं होने, होने, होने वाला है।
हाँ हाँ विपक्ष जी साफ थे।
बीजेपी ने, एनडीए ने जनता को भांप लिया था कि इस बार जनता जो है किसके पक्ष में जाती हुई दिख रही है, तो वो दिखा भी इस बार।
हम्म हाँ, तो कहा जा रहा है ना कि मोदी वर्सेस राहुल, मोदी वर्सेस राहुल बहुत ज्यादा Social Media पर ट्रेंड चलाए गए। अब आप देखिए कि जो अंतर है, जिसको अंतर, जो जीत का अंतर है, उसको सुनिश्चित करने के लिए इतना जोड़ तोड़ लगा दिया गया, पूरा सिस्टम लगा दिया गया, पुलिस प्रशासन लगा दिया गया, लेकिन फिर भी राहुल गांधी की रायबरेली सीट का अंतर ज्यादा है। अब ऐसे में स्मृति ईरानी क्या कहेंगे? स्मृति ईरानी का कहना था कि वायनाड भाग गए हैं, अब तो वायनाड से भी जीत रहे हैं, रायबरेली से भी जीत रहे हैं। अब स्मृति ईरानी क्या करेंगी जो अमेठी हार चुकी हैं? स्मृति ईरानी मुंह छुपाने को मजबूर दिखाई दे रही हैं। दावे तो बड़े बड़े कर दिए, राहुल को भगाया था, अब खुद भागने वाली है मैडम।
अब हमें तो इंतजार है कि स्मृति ईरानी बयान कब देंगी और कब वो कब वो ट्वीट करेंगी।
सही बात है, देंगी भी कि नहीं देंगी? हम्म हम्म हम्म
जिस तरह से उनके तमाम खोखले दावे थे, वादे थे, वो सब जनता ने नकार दिया।
हाँ। हम्म
दस साल आप तो केंद्रीय मंत्री रही, पाँच साल आपने अमेठी की जनता को पता नहीं किस तरह से सेवा दी।
हम्म
अगर आपने सेवा दी होती तो आज आपका ये हाल ना होता।
हम्म
तो इंतज़ार है कि स्मृति ईरानी जी कब वीडियो जारी करेंगी, कब पोस्ट करेंगी।
हम्म और देखा जाए, हाँ, और अगर देखा जाए अब्दुल, तो बहुत अच्छा किया कांग्रेस ने, एक तरीके से मास्टर स्ट्रोक चलाए।
हाँ बिल्कुल।
गोदी मीडिया ने पूरा उन पर दबाव बना दिया कि राहुल गांधी अमेठी से नामांकन दाखिल करें, लेकिन राहुल गांधी ने नहीं दाखिल किया तो नहीं दाखिल किया, वो किसी प्रेशर पॉलिटिक्स में नहीं आए।
हम्म
और एक तरीके से देखा जाए, बाद में पत्रकारों ने और जाने माने राजनीतिक विश्लेषकों ने यहां तक कह दिया कि बहुत अच्छी बात है कि अमेठी से राहुल गांधी ने नामांकन दाखिल नहीं किया है, क्योंकि स्मृति ईरानी को मुंह लगाना राहुल गांधी के लेवल की बात नहीं है, क्योंकि स्मृति ईरानी जिस तरीके के पप्पू का, का, कान खोलकर सुन लेना, अगर सुन रहे हो राहुल पप्पू चिल्लाती हैं, उस तरीके की भाषा राहुल गांधी अमूमन इस्तेमाल नहीं करते हैं।
बिल्कुल।
और सबसे बड़ी बात यह है कि राहुल गांधी ने आज तक, टिल डेट, आज तक राहुल गांधी ने कभी स्मृति ईरानी को कोई जवाब नहीं दिया है। जबकि अमेठी में जब प्रचार हुआ तो अखिलेश यादव ने जवाब दिया और तगड़ा जवाब दिया, कहा कि सिलेंडर वाले अब सरेंडर कर रहे हैं, स्मृति अब स्मृति हो जाएंगी और तेरह रुपए किलो शक्कर के नाम पर जो कड़वा झूठ बोल रहा है अब वो एक्सपोज हो गया है। तो अमेठी, रायबरेली, वाराणसी, ये तीनों की तीनों हाई प्रोफाइल सीट है अब्दुल।
बिल्कुल।
जी।
तो बिल्कुल जैसे कि आपने बात किया अमेठी की, वाराणसी की और आ, क्या नाम है रायबरेली की, तो ये तीनों सीटें थी ये बीजेपी के ये सोच रही थी कि ये उसके खाते में जाते हुए दिखाई दी, लेकिन अमेठी पे चर्चा हम लोग कर रहे हैं तो अमेठी एक छोटे से कार्यकर्ता, जिस तरीके से बीजेपी कहते हैं कि हम छोटे से कार्यकर्ता को मुख्यमंत्री बना देते हैं, जैसे आपने देखा मध्य प्रदेश में, और हमारे यहाँ वो नहीं है कि हमारे एक कार्यकर्ता भी आकर जो है वो बड़े पद पे पछता रहे, बड़े पद पे जा सकता है।
हम्म जी जी। हम्म। हम्म जी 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 जी। हाँ हाँ वह भजन लाल शर्मा को तो बना के पछता रहे हैं। हाँ, हाँ।
तो वही कांग्रेस ने मास्टर स्ट्रोक अपना खेला और जो है
और पहली बार में सक्सेसफुल, ऐसा नहीं है कि बना दिया पहले, पहली बार में सक्सेसफुल हुआ है। अमेठी हार जाना वो भी पीए से, तो बड़ी बात है अपने आप में।
और गाजीपुर में पहली बार आए पारसनाथ राय, उनका हाल क्या हुआ आपने देखा।
हाँ जी जी जी।
और यही पर यही क्या नाम है, अमेठी से पहली बार आए केएल शर्मा।
हम्म जी जी जी।
हाँ
के एल शर्मा ने सच में बता रही हूँ कि बहुत शानदार जीत की दर्ज की है और 2024 लोकसभा चुनाव का जब भी जिक्र होगा तो के एल शर्मा का जरूर जिक्र होगा।
बिल्कुल।
और हाँ हाँ
मैं तो priyanka जी ये कहना चाहूँगा कि जिस तरीके से नरेंद्र मोदी, मोदी गारंटी, मोदी गारंटी, तो ये भी गारंटी जो है इसकी भी जिम्मेदारी उनको लेनी चाहिए अपने ऊपर।
हाँ।
देखिए बहुमत का आंकड़ा भी बीजेपी नहीं छुपाई है, अपने दम पर सरकार नहीं बन रही है।
हम्म हाँ हाँ सही बात है, सही बात।
अगर सरकार बना भी ले रही है तो अपने दम पर सरकार इनकी नहीं बन रही है, जोड़ तोड़ से सरकार यहाँ बनती हुई दिख रही है।
हम्म हम्म हाँ, जोड़ तोड़ से बनती हुई सरकार दिख रही है और जोड़ तोड़ तो इंडिया गठबंधन ने भी शुरू कर दिया है। अब्दुल, नीतीश कुमार को फोन लगाया जा रहा है, चंद्रबाबू नायडू को फोन लगाया जा रहा है, ममता बनर्जी बैठक कर रही हैं।
बिल्कुल। हम्म।
कब पल्ला किधर की तरफ चला जाए अभी कुछ तय नहीं है, स्थिति साफ नहीं है, लेकिन फिर भी इंडिया गठबंधन ने जो बढ़त बनाई है वो अपने आप में शानदार है।
बिल्कुल।
तो फिलहाल इस पूरी चर्चा पर वाराणसी, अमेठी, रायबरेली की सीटों पर आपकी क्या राय है? जो भारतीय जनता पार्टी का हाल हुआ है उस पर जो भी आप सोचते हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, हमारे चैनल को लाइक करें, ज्वाइन करें। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।